नमस्कार, आप देख रहे हैं बंसल न्यूज। मैं हूं आपके साथ संस्कृति जैन। इस खास बुलेटिन में आपका बहुत स्वागत है। तो बात भी खास खबर की करेंगे। चंद्रयान तीन का काउंटडाउन अब शुरू हो गया है। 24 घंटे के बाद, यानी अब से 24 घंटे बाद कल शाम छह बजकर चार मिनट पर ये लैंडिंग करेगा। 25 किलोमीटर की ऊंचाई से लैंड कराने की कोशिश की जाएगी। भारत के मिशन मून चंद्रयान तीन पर अब दुनिया की निगाहें टिकी हुई है। कल भारत दुनिया में इतिहास रच सकता है। चांद पर लैंडिंग सफल रही तो भारत विश्व का चौथा देश बन जाएगा और इससे पहले इस लिस्ट में अमेरिका, रूस और चीन पहले से ही शामिल हैं। तो काउंटडाउन बिगिंस। भारत का मिशन मून चंद्रयान तीन धीरे धीरे सफलतापूर्वक अपनी मंजिल के करीब पहुंच चुका है। पूरे भारत के साथ साथ दुनिया भर की नजरें अब इस मिशन पर टिकी हुई है, जिसकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। ISRO ने पुष्टि की है कि चंद्रमा के दक्षिणी छोर पर चंद्रयान तीन का ऐतिहासिक टचडाउन तेईस अगस्त की शाम छह बजकर चार मिनट पर होगा और ये लैंडिंग अगर सफल रही तो भारत इस उपलब्धि को हासिल करने वाला विश्व स्तर पर चौथा देश बन जाएगा, जिसमें अमेरिका, रूस और चीन पहले से ही शामिल है। ISRO के एक वरिष्ठ अधिकारी ने भी कहा कि चंद्रमा पर चंद्रयान तीन की लैंडिंग के संबंध में महत्वपूर्ण निर्णय बुधवार को निर्धारित लैंडिंग से सिर्फ दो घंटे पहले तय किया जाएगा। साथ ही lander hazard detection and avoidance camera द्वारा ली गई चंद्रमा के आसपास की तस्वीरें भी साझा की हैं। और हमारे साथ आपको बता दें न्यूज हेड शरद द्विवेदी जी जुड़ गए हैं, इस बारे में उनसे चर्चा करेंगे। शरद जी, बेहद ही उत्साह वाला ये पल होने वाला है, काउंटडाउन शुरू हो गया। अब ना सिर्फ भारत की बल्कि देश और दुनिया की नजर इस मिशन पर रहने वाली है।
बिल्कुल संस्कृति और पूरे देश में इस समय दुआओं का दौर है। इस समय प्रार्थनाएं की जा रही हैं मंदिरों में। हमने देखा प्रयागराज, वाराणसी, उज्जैन, तमाम जो हमारे धार्मिक शहर हैं, नगर हैं, वहां पर प्रार्थनाएं की जा रही हैं। लोग हाथ जोड़कर खड़े हैं कि कल शाम एक इतिहास बन जाए पूरी दुनिया में। और विक्रम लैंडर जब प्रज्ञान रोवर लेकर चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुवों पर उतरेगा तो पूरा देश एक स्वर में ये कहेगा कि हम विजयी रहे और सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा। तो बहुत ही ऐतिहासिक दिन है और अब पूरी दुनिया इसलिए भी देख रही है कि भारत अब एक अलग भारत है। वो दुनिया की पांचवी अर्थशक्ति है, वो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक राष्ट्र है, वो डेमोक्रेसी के बहुत ही स्मूथ ट्रांसफॉर्मेशन के लिए पहचाने जाने वाला देश है, वो एक ऐसा देश है जहां के जो युवाओं का देश है। तो भारत के लिए कई सारी उपलब्धियां हैं और ये उपलब्धि जो जुड़ेगी हमारे साथ, ईश्वर करे, हम सब की शुभकामनाएं दुआएं साथ हैं, तो निश्चित तौर पर हम सब के, जिसे कहते हैं ना कि आजकल मेरे पैर ज़मीं पे नहीं है तो चांद पर ही है यकीनी तौर पर।
जी
तो सबसे यही कहने का मन है, और फिर चांद के पार भी चलना है, चलो दिलदार चलो, चांद के पार चलो। जी
बिल्कुल, तकनीकी और विज्ञान के क्षेत्र में भारत देखते जा रहे हैं, नई नई बुलंदियों को हासिल करता नजर आ रहा है। और चंद्रयान 3 की हम बात करें तो इसमें खास तौर पर मिनट्स ऑफ टेरर, मतलब आखिरी के 15 से 20 मिनट पर जोर दिया गया, चूंकि सॉफ्ट लैंडिंग कराना है। इसके पहले भी जो मिशन हुए थे उसमें कहीं ना कहीं सॉफ्ट लैंडिंग को लेकर ही कुछ खामी नजर आई थी, जिसके कारण वो मिशन फेल हुए थे। सॉफ्ट लैंडिंग पर फोकस रहने वाला है।
जी बिल्कुल, सॉफ्ट लैंडिंग पर ही फोकस होगा और बड़ा कॉस्ट इफेक्टिव हमारा मिशन है ये। 615 करोड़ रुपए हमने इसके लिए खर्च किए हैं और बहुत ही मुझे लगता है कि दुनिया में स्पेस टेक्नोलॉजी में भारत एक ऐसा देश है कि इसीलिए आपको याद होगा कि ISRO के पास पूरी दुनिया से खुद अमेरिका अंतरिक्ष में अपने उपग्रह भेजने के लिए ISRO से रिक्वेस्ट करता है कि आप, क्योंकि हम बहुत कॉस्ट इफेक्टिव हैं, हमारी लागत बहुत कम आती है। आपको मैं पढ़ रहा था कहीं कि 1970 करोड़ रुपए में बनी है फिल्म अवतार, जो जिसने धूम मचाई है और एक अलग मिजाज की फिल्म है, और 615 करोड़ में हमारा ये जो मिशन है चंद्रयान, ये संचालित हो रहा है। तो उम्मीद की जानी चाहिए सारी चीज़ें ठीक होंगी। और रूस का जो मिशन कामयाब नहीं हुआ, अच्छा नहीं लगा, कामयाब होना था उसको भी। तो अब सबकी निगाहें भारत की तरफ हैं कि दुनिया का एक डेवलप्ड कंट्री रशिया जब अपने मिशन को कामयाब नहीं बना पाया तो पूरी दुनिया अंतरिक्ष वैज्ञानिकों में एक बड़ी एकता होती है और वो देशों के दायरे में या संकीर्ण दायरे में बंधे नहीं होते हैं। वो वैज्ञानिक चाहते हैं कि किसी भी कंट्री का, किसी भी मुल्क का मिशन हो, वो कामयाब हो, क्योंकि रिपोर्ट शेयरिंग सभी के बीच में होती है। तो वो ये चाहते हैं। और जैसा आप और हम सब जानते हैं कि साउथ पोल चंद्रमा का एक ऐसा हिस्सा है जिसके बारे में सबसे कम जानकारी है।
जी
और जहाँ तक मैं जानता हूँ, जितना मैंने पढ़ा है कि ये पहला मिशन है जो दक्षिणी ध्रुव चंद्रमा पर कामयाबी के लिए कदम बढ़ा रहा है। जी
बिल्कुल, और जैसा कि आपने जिक्र किया रूस के मिशन को लेकर जो कि फेल हो गया, लेकिन एक हम देखें देखें तो इसके पीछे बहुत सारे लोगों का हाथ रहता है, बहुत बड़ी और कड़ी मेहनत रहती है, सालों की मेहनत रहती है इसके पीछे, तो कहीं ना कहीं उस पर भी इफेक्ट पड़ता होगा उनकी मेहनत को लेकर। लेकिन अब जिस हिसाब से ये जो मिशन फेल हुआ है रूस का, उससे कहीं ना कहीं भारत भी उससे सीख लेगा और उन गलतियों का ध्यान रखा जाएगा।
निश्चित तौर पर देखिए, ये सारे डाटा जो हैं ये शेयर होते हैं, जानकारियाँ बताई जाती हैं, टेक्नोलॉजी और उससे जुड़ी गोपनीयता ज़रूर बरती जाती है, लेकिन ये चीज़ें पब्लिक डोमेन में किसी न किसी रूप में आती ही हैं। और हमने भी अपने पिछले अभियान से 2021 के काफ़ी सबक लिया है और इसीलिए अब तक सब कुछ बहुत स्मूथ रहा है और बहुत शांति से भारत का ये मिशन आगे बढ़ता रहा है। लेकिन निश्चित तौर पर इसकी सफलता के कई और डायमेंशंस भी हैं। ये एक तो भारत को अंतरिक्ष तकनीक के मामले में बहुत तेज़ी से विश्व में एक ताकत के तौर पर स्थापित करेगा। दूसरा, पूरी दुनिया में हमारी धाक, देखिए धाक के दो तीन ही तरीके होते हैं, आप युद्ध करके धाक नहीं बना सकते हैं, उससे तो आपकी इमेज और ख़राब होती है। तकनीक ही वो तरीका है जिससे आप पूरी दुनिया को ये बताते हैं कि हम कहाँ खड़े हैं। और इसके पहले चाइना, जापान, साउथ कोरिया, इन कंट्रीज़ ने ये बताया है कि एशियन कंट्री होने के बाद भी उनके दमखम के आगे अमेरिका और रूस भी दांतों तले उंगली दबा के इन मुल्कों को देखते हैं। हमें भी उसी क्लब में तेज़ी से बढ़ना है, हमें भी अपनी ताकत स्थापित करनी है और यही वो तरीका है जिसकी वजह से आप संयुक्त राष्ट्र संघ में मेंबरशिप हासिल कर सकते हैं। आप इंटरनेशनल मॉनिटरिंग एजेंसीज जो हैं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष है, वहाँ से आप बड़े लोन्स ले सकते हैं और पूरी दुनिया में आपका रुतबा और रुआब असली आपकी तकनीक की वजह से ही होता है।
निश्चित रूप से शरद जी, हम भी उस क्लब में शामिल होंगे और भारत जिस तेजी से आगे बढ़ रहा है और उस सफलता को, उस मुकाम को भी निश्चित रूप से हासिल करेगा। शरद जी, एक आखिरी सवाल या बात ये चंद्रयान मिशन को लेकर जो कहना चाहें, क्योंकि अभी से 24 घंटे बाद ये मिशन होने जा रहा है, हर किसी की नजर है। मेरी तो अभी से दिल की धड़कनें बढ़ने लगी है और मैं वो इमेजिन कर रही हूँ वो नज़ारा जो ऑफिसेज में रहता है, जो हर जगह पर रहता है, हर कोई बिल्कुल टकटकी लगाए रहता है कि ये मिनट कैसे रहने वाले, क्या सॉफ्ट लैंडिंग होगी कि नहीं, उसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं भी आप ही की तरह बहुत जज्बाती हूँ, इस वक्त मैं भी बहुत इमोशंस में हूँ और मैं तो ये भी सोच रहा हूँ कि वो चंद्रमा जिसकी हमारी परंपरा में अनेक रूप से जिसका वर्णन है, और हमारे सनातन परंपरा में तो माना जाता है कि भगवान शिव जी के माथे का गहना है चंद्रमा, तो वो चंद्रमा भी हमारे चंद्रयान का इंतज़ार कर रहा होगा, वो भी बहुत बेकरारी से देख रहा होगा कि तुम ही तो वो धरती हो भारत जिसका मुझे इंतज़ार था। आते रहे अमेरिका से भी विमान, और मेरे लिए क्या अमेरिका और क्या दुनिया के तमाम मुल्क, लेकिन भारत से, मेरे अपने भारत से जिस भारत की कहानियां जहां मैं भगवान शिव के माथे का आभूषण हूं, वहां से ये जो चंद्रयान आ रहा है, ये मेरे तो देखिए मैं भावना की ही बातें कर रहा हूं। तो निश्चित तौर पर इस समय 140 करोड़ भारतीय भावना में डूबे हैं और हम सब के हाथ उठे हैं ईश्वर के सामने, मिशन चंद्रयान 3, तुम कामयाब हो, कामयाब हो, कामयाब हो।
बिल्कुल शरद जी, बहुत ही अभिभूत करने वाला, बहुत ही उत्साह और रोंगटे खड़े कर देने वाला वो पल रहेगा। आपने अपनी भावनाएं साझा की, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया शरद जी, जुड़ने के लिए, बातचीत के लिए। तो बढ़ते हैं आगे, खबरों में बात कर लेते हैं अब। बाबा महाकाल की नगरी उज्जैन में चंद्रयान 3 की सफल लैंडिंग के लिए अंगारेश्वर महादेव मंदिर में पूजा अर्चना की।